नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? सब बढ़िया? चलिए देखो, अपने तीन एक्ट हो गए, इलेक्ट्रिसिटी, फेमा और रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन। तो अभी अपन किसकी बात करेंगे? नेक्स्ट एक्ट है Payment of Bonus act की बात करेंगे, जिसको बोनस एक्ट भी कहते हैं, 1965। उस एक्ट की बात करने से पहले कुछ है ना जो रोड ट्रांसपोर्ट एक्ट की है ना जो कुछ एक, एक आधी बात रह गई थी वो कर लेते हैं अपन। देखो इसमें अपन सेक्शन 46 पढ़ा था अपन ने, किस चीज़ के रिगार्डिंग था? पेनल्टी के रिगार्डिंग। अगर है ना जो कोई एक्ट का कॉन्ट्रावेंशन करता है, अगर एक्ट को कोई तोड़ता है तो कितने रुपए पेनल्टी थी? 500 रुपये। और अगर पेनल्टी लगने के बाद फिर वापस तोड़ता है तो उस पर है ना जो यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या आ गया था, यहाँ पे मिस्टेक से 25 रुपये हो गए थे, तो 25 रुपये पर डे नहीं होके कितने हैं? 20 रुपये पर डे हैं। अब ऐसे मत कहना कि मिस्टेक कैसे होगी, इंसान हूँ यार मैं भी, हो सकती है ना गलती, मुझसे भी हो सकती है। तो गलती हो गई थी। तो देखो अब इससे क्या हुआ, गलती तो हो गई, लेकिन ये क्या है अपनी मेमोरी में क्या है, परमानेंट फी-, फीड हो जाएगा कि है ना जो यहाँ पे 20 रुपये पर डे था। तो कभी-कभी क्या है गलतियों के कुछ फ़ायदे भी होते हैं। एक अपन ने सेक्शन 51 की बात की थी, कंपाउंडिंग ऑफ ऑफेंस कौन कर सकता है। कंपाउंडिंग का मतलब पढ़ा चुका हूँ, जनरल मैनेजर और ऑथोराइज पर्सन, इन दोनों के पा-, पास पावर है कि यह कंपाउंडिंग कर सकते हैं ऑफेंस। अगर आपको जेल हो रही हो तो उसकी जगह आपको फाइन भरवा के और आपको छोड़ सकते हैं, कंपाउंडिंग का मतलब है। तीसरा एक सेक्शन 49 पढ़ा था, कॉग्निजेंस। तो कॉग्निजेंस कौन कर सकता है? मजिस्ट्रेट कर सकता है, ठीक है। तो ये तीनों बातें उसमें रह गई थी। अब अपन शुरू करेंगे Payment of Bonus act. चलो दोस्तों, तो अपन शुरू करेंगे आज अपना Payment of Bonus act. देखो Payment of Bonus act ये क्या है, 1965 है, इसको बोनस एक्ट कहते हैं। स्मॉल में अपन क्या कहेंगे इसको, POBA, ठीक है। POBA इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जब ईपीएफ आएगा ना, शॉर्ट फॉर्म ही है रे इसकी, Payment of Bonus act, इसलिए POBA बोल रहा हूँ। जब अपन ईपीएफ पढ़ेंगे ना तो वहाँ कंपैरिजन करेंगे तो बार बार इतना बड़ा नाम थोड़ी बोलूँगा मैं, तो वहाँ पे क्या बोल दूंगा, POBA, तो समझ जाना क्या कि इसी एक्ट की बात हो रही है। देखो इसमें सेक्शन 40 है जो अपन पढ़ेंगे और शेड्यूल 4 है जिसको अपने पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले सेक्शन 1 जानते हो, टाइटल, टाइटल क्या है, ये Payment of Bonus act है। एक्सटेंट बताओ इसका, ये पूरे इंडिया पे एप्लीकेबल है। इफेक्टिव डेट इसकी 25 सितंबर 1965 है। ये देखो ये तीन एक्ट पढ़े ना, उसकी 1 जून, 2 जून और 4 दिसंबर है। अब वो तुम देख लेना है ना कौन कौन से एक्ट की है। हाँ, थोड़ी बहुत मेहनत तो कर लो, या देख लेना कि वो किससे रिलेटेड है, मैंने रिवीजन के लिए बता दिया है। अब देखो इसकी एप्लीकेशन देखो, जो सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट है और जिसमें क्वेश्चन बनने के सबसे ज़्यादा चांस है, फैक्ट्री। अगर कहीं पे भी फैक्ट्री वर्ड आ जाए तो ये एक्ट एप्लीकेबल होगा। दूसरी बात, अगर कोई एस्टेब्लिशमेंट है उसमें पर्सन एम्प्लॉय है 20 के बराबर या 20 से ज़्यादा, कितने, या तो 20 या फिर उससे ज़्यादा एनी डे, किसी भी दिन एक अकाउंटिंग ईयर में, अकाउंटिंग ईयर की डेफिनेशन अपन आगे पढ़ेंगे, तो अगर अकाउंटिंग ईयर में किसी भी दिन 20 के बराबर या उससे ज़्यादा पर्सन एम्प्लॉय है तो ये एक्ट क्या है, एप्लीकेबल होगा। अब एक बार और सुनो, अगर कोई एस्टेब्लिशमेंट है उसमें पर्सन एम्प्लॉय है 10 के बराबर या उससे ज़्यादा, लेकिन 20 से क्या होंगे कम, मतलब क्या कह रहा हूं मैं, 10 से 19 के बीच अगर उसमें पर्सन है तो ये एक्ट वैसे तो एप्लीकेबल नहीं है, लेकिन अगर ये एस्टेब्लिशमेंट जाता है अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट के पास, तो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट क्या करेगी, अपने ऑफिशियल गजट में एसजी क्या करेगी, ओजी में 2 महीने का नोटिस देगी या उससे ज़्यादा का। तो वो कहेगी ना, जैसे मान लो कोई एस्टेब्लिशमेंट उसमें 15 लोग हैं, तो अगर उसने कह दिया एजी ने ऑफिशियल गजट में पब्लिश कर दिया कि 2 महीने के बाद ये एक्ट है ना जो, जो भी एस्टेब्लिशमेंट में 15 लोग हैं उस पर एप्लीकेबल होगा, तो ये एक्ट क्या हो जाएगा, उस पर भी एप्लीकेबल हो जाएगा। ध्यान रखना इसमें, एक तो 2 महीने का नोटिस इंपॉर्टेंट है और एक ये 10 से 19 वाला। देखो एक तीसरी बात और सुनो, अगर मान लो कि इसमें है ना जो 8 है, अगर कोई स्टेब्लिशमेंट में कितने लोग हैं, 8 लोग हैं, तो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट भी क्या है उसको एप्लीकेबल नहीं करवा सकते। मिनिमम कितने लोग होने चाहिए, 10 लोग होने चाहिए, और अगर 10 है तो अपन बात कर चुके हैं 10 से 19 के बीच, तो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट क्या करेगी, एप्लीकेबल करवा सकती है। नेक्स्ट पढ़ो, once applicable forever applicable, ये अपन ईपीएफ में भी पढ़ेंगे। इसका मतलब ये है कि एक्ट, एक्ट एक बार लग गया मतलब लग गया, ठीक है, अगर ये एक्ट लग गया मतलब लग गया, फिर इसमें क्या है, इसको अपन हटा नहीं सकते। जैसे मान लो पहले एक स्टेब्लिशमेंट में कितने लोग थे, 20 लोग थे, तो उस पर एक्ट क्या हो रहा था, अप्लाई हो रहा था। अब उसमें कितने रह गए, 8 लोग रह गए। तो देखो ये इसके हिसाब से, इसके हिसाब से, सभी के हिसाब से क्या एक्ट एप्लीकेबल नहीं होना चाहिए, लेकिन ये एक्ट एप्लीकेबल होगा। क्यों? क्योंकि एक बार लग गया तो लग गया। अब इसमें एक और सेक्शन है, इससे एप्लीकेशन से रिगार्डिंग उसकी बात करते हैं अपन, फिर अपन डेफिनेशंस पे चलेंगे। देखो अपन ने 4 बात कर ली है ना इसके एप्लीकेशन के, इसके लिए देखो एक इसका एक्सेप्शन है। ये जनरली क्या है, पब्लिक सेक्टर एस्टेब्लिशमेंट में क्या है, अप्लाई नहीं होती है। क्यों? क्योंकि पब्लिक सेक्टर के क्या है, अपने खुद के एक्ट है, जैसे एलआईसी उसका खुद का एक्ट है, नाबार्ड है उसका खुद का एक्ट है, ठीक है। लेकिन ये पब्लिक सेक्टर पर अप्लाई हो सकती है, ये सेक्शन 20 में कहा गया है। उसके लिए दो कंडीशन इसको फुलफिल करना जरूरी है। पहली कंडीशन तो क्या कि जो पब्लिक सेक्टर एस्टेब्लिशमेंट है ना, वो गुड्स को प्रोड्यूस कर रही हो, मैन्युफैक्चर कर रही हो, या फिर वो क्या कर रही हो, सर्विस रेंडर कर रही हो, ठीक है।
या तो वो गुड्स को क्या कर रही हो, प्रोड्यूस मैन्युफैक्चर कर रही हो, सर्विस रेंडर कर रही हो, किसके कंपटीशन में, प्राइवेट सेक्टर के कंपटीशन में। दूसरी बात, ये जो गुड्स बेच रही है और सर्विस दे रही है, इससे जो इनकम है ना वो ग्रोस इनकम की क्या हो, या तो 20% हो या फिर उससे कम हो। तो अगर ये दोनों कंडीशन फुलफिल हो रही है तो ये क्या है, ये एक्ट किस पे अप्लाई होगा, ये एक्ट पब्लिक सेक्टर पर भी अप्लाई होगा। ठीक है, ये सेक्शन 1 अपना कंप्लीट हुआ। अब अपन क्या करेंगे, सेक्शन 2 की बात करेंगे जिसमें अलग-अलग टाइप की डेफिनेशंस है। चलो तो अब अपन क्या करते हैं, डेफिनेशन शुरू करते हैं। उसमें सबसे पहले पढ़ेंगे अकाउंटिंग ईयर की डेफिनेशन, जिसको ए वाई लिखेंगे अपन आगे, सेक्शन 2 सबसेक्शन 1। हाँ बताओ, चलो अकाउंटिंग ईयर क्या होता है, इधर मत देखना, वैसे बता दो। अपन तो वही जानते हैं, 1 अप्रैल से 31 मार्च, वही अकाउंटिंग ईयर है। और इसका क्वेश्चन क्या है, आ ही जाता है फिर बाद में, क्योंकि जनरली अपने को क्या है, अपने को जो गलत पता रहता है वो क्वेश्चन तो आना ही रहता है एग्जाम में। देखो अब सुनना, अगर कोई कॉरपोरेशन है, अगर कोई कॉरपोरेशन है तो उसकी बुक्स एंड अकाउंट है ना, जब क्लोज और बैलेंस हो रही है तो वो वाला पीरियड क्या होगा, वो वाला पीरियड अकाउंटिंग ईयर होगा। बुक्स एंड अकाउंट्स जिस दिन क्लोज और बैलेंस हो रही है तो ओपनिंग से लेके क्लोजिंग तक का क्या होगा, जो अकाउंटिंग पीरियड होगा, जो पीरियड होगा उसको क्या बोलेंगे, अकाउंटिंग ईयर बोलेंगे। कंपनीज की बात करें, कंपनी के टाइम पे जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, ये क्या है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, उसका जो पीरियड होगा वो क्या होगा, अकाउंटिंग ईयर होगा। और तीसरा, अगर अदर देन कंपनी और कॉरपोरेशन की बात करें, जैसे कोई प्रोप्राइटरशिप फर्म की बात कर ले, तो अपना पुराना वाला 1 अप्रैल से 31 मार्च। लेकिन इसमें भी एक चीज और है, इसमें क्या ऑप्शन है कि अगर बुक्स एंड अकाउंट को है ना कोई प्रोप्राइटरशिप वो क्लोज और बैलेंस कर रहा है अदर देन ये 31 है भाई, 31 मार्च के, अगर 31 मार्च के अलावा वो अगर वो चाहता है कि नहीं मैं ये वाला अकाउंटिंग ईयर फॉलो नहीं करना चाहता, तो वो क्या कर सकता है, वो किसी और दिन, जैसे कोई एम्प्लॉयर है उसने क्लोज और बैलेंस किया 30/6 को, मतलब 30 जून को, तो उसका अकाउंटिंग ईयर क्या हो जाएगा, 1 जुलाई से 30 जून, जैसे एक जु-, 1 जुलाई 2019 से 30 जून 2020। आगे बात समझ में। लेकिन अगर ये दोबारा चाहता है फिर अगले साल कि मैं अपना अकाउंटिंग ईयर चेंज कर लूँ, तो ये पॉसिबल नहीं है। ये केवल एक ही बार ऑप्शन, एक्सरसाइज ओनली वंस, ये ऑप्शन केवल एक बार ही क्या है एक्सरसाइज किया जा सकता है। आपकी पूरी फर्म के जितना भी लंबा पीरियड आपकी फर्म चल रही है उसमें एक ही बार एक्सरसाइज किया जा सकता है। तो आया होगा समझ में, ये तीनों चीजें हो गई। कॉर्पोरेशन में क्या क्लोज एंड बैलेंस, कंपनी में क्या प्रॉफिट लॉस अकाउंट पीरियड, और अदर देन कंपनीज में या तो जो नॉर्मल वाला है वो। लेकिन अगर कोई चाहे तो अपना अलग से किसी डेट को अदर देन 31 को अगर वो चाहे तो कर सकता है। फिर उसके लिए क्या है, जिस दिन वो क्लोज करेगा उसके आगे वाला उसका अकाउंटिंग पीरियड होगा, ईयर होगा, और वो ही फिर हमेशा रहेगा। चलिए अब देखो दूसरी बात करेंगे अपन, पहली हो गई अकाउंटिंग ईयर, अब करेंगे अलोकेबल सरप्लस की बात, जो सेक्शन 2 सबसेक्शन 4 में दिया गया है। अलोकेबल सरप्लस क्या होता है? देखो अलोकेबल सरप्लस अगर कंपनी है तो अवेलेबल सरप्लस है ना, उसका क्या है 67%। कितना? 67%। वो क्या होगा? अलोकेबल सरप्लस होगा। अब तुम जानना चाहोगे अवेलेबल सरप्लस क्या होता है, है ना, तो अवेलेबल सरप्लस क्या बताता हूं मैं। देखो अवेलेबल सरप्लस क्या, ग्रॉस प्रॉफिट हुआ, उसमें से माइनस करेंगे चार चीजें। कितनी चीजें? चार चीजें। डेप्रिसिएशन, डेवलपमेंट रिबेट, अगर कोई रिबेट मिल रही है, डायरेक्ट टैक्स और शेड्यूल 3 के आइटम्स। बस इतना ही याद रखना है यहाँ पे, शेड्यूल 3 के आइटम्स, उसके डीपली अपने को जाने की जरूरत नहीं है। तो ये क्या हो गया? Available surplus. तो ये ग्रॉस प्रॉफिट में से ये माइनस आ जाएंगे तो क्या आ जाएगा? अवेलेबल सरप्लस, और उसका 67% क्या हो जाएगा? अलोकेबल सरप्लस। लेकिन कंपनी के केस में तो ये भी एक क्या है, क्वेश्चन बन गया आपका। और अगर कंपनी की बात नहीं कर रहे हैं, अदर देन कंपनी है, तो 60% ऑफ अवेलेबल सरप्लस। तो याद कर लो 67 60 67 60 67 60, ठीक है। चलो आगे अपन तीसरे पॉइंट की बात करेंगे, अवार्ड की। थोड़ी अब देखो एक अवार्ड होता है, अवार्ड समझते हो ना, अवार्ड रिवॉर्ड, इनका मतलब क्या होता है? इनाम होता है। लेकिन यहाँ पे क्या है, अपन अलग कॉन्टेस्ट में बात करेंगे। देखो एम्प्लॉयर, ई आर लिखेंगे एम्प्लॉयर को। एम्प्लॉयर क्या है? जिसके लिए अपन जॉब करते हैं, ठीक है, जो अपने को सैलरी दे रहा है वो क्या है? एम्प्लॉयर है। और एम्प्लॉय जो, जो एम्प्लॉयर के लिए जॉब कर रहा है वो एम्प्लॉय हो गया, इसको ई ई लिखेंगे। अगर इन दोनों के बीच क्या है, डिस्प्यूट हो गया किसी चीज को लेके, तो ये किसके पास जाएंगे? या तो आर्बिट्रेटर के पास जाएंगे या ट्राइब्यूनल के पास जाएंगे, जिनको यहाँ पे क्या कहेंगे? सैड अथॉरिटी कहेंगे। तो जो सैड अथॉरिटी का क्या है, इस डिस्प्यूट के रिगार्डिंग जो फाइनल ऑर्डर आएगा या फाइनल डिसीजन आएगा, उसको क्या है, इस एक्ट में अवार्ड कहा गया है, ठीक है। आ गई होगी बात। जो सैड अथॉरिटी का जो फाइनल ऑर्डर होता है उसको अवार्ड कहा गया है। बस इतना ही ध्यान रखना है अपने को, ये आगे आएगा कहीं पे अवार्ड लिखा हुआ तो समझ जाना आप कि सैड अथॉरिटी का जो ऑर्डर है वो क्या है, अवार्ड है। आगे बात करते हैं, चलो अब देखो, अब अपन बात करेंगे बोनस की। बोनस कौन देता है? बोनस एम्प्लॉयर देता है एम्प्लॉय को। एम्प्लॉयर ही देगा ना, अपने को भी मिलता है ना दिवाली बोनस। तो देखो एम्प्लॉयर की डेफिनेशन है सेक्शन 2 सबसेक्शन 14 में और एम्प्लॉय की सब सेक्शन 2 सबसेक्शन 13 में। अब देखो एम्प्लॉय की क्या डेफिनेशन, ये भी इंपॉर्टेंट है। जिसकी सैलरी और वेजेज क्या हो, या तो इक्कीस हज़ार पर मंथ के बराबर हो या उससे कम हो। और दूसरा जो है क्या नहीं हो, अप्रेंटिस नहीं हो। अप्रेंटिस का मतलब होता है नो सीखिया, जिसने अभी अभी काम कर, सीखना शुरू किया हो। तो अगर जो अप्रेंटिस नहीं है वो, और जिसकी सैलरी और वेजेज क्या है ट्वेंटी वन थाउजेंड के बराबर या उससे कम है, तो वो क्या है, एम्प्लॉय कहलाएगा इस एक्ट के अंडर। चाहे वो एम्प्लॉय स्किल्ड हो अनस्किल्ड हो, उसका काम सुपरवाइजर का हो, चाहे क्लर्क का हो, टेक्निकल नेचर का हो, एडमिनिस्ट्रेटिव नेचर का हो, लेकिन अगर वो ये दो कंडीशन फुलफिल कर रहा है तो वो इस एक्ट के अंदर एम्प्लॉय कहलाएगा और उसको बोनस मिल सकता है। उसके लिए एक कंडीशन और है, वो आगे पढ़ेंगे, लेकिन ये दोनों कंडीशन पहले फुलफिल करना जरूरी है। अब देखो सैलरी और वेजेज की बात की थी, तो सैलरी और वेजेज में भी क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड होती है, ये भी एक क्वेश्चन आता है कि सैलरी एंड वेजेज में क्या तीन चीज़ें इंक्लूड होती हैं। उनमें देखो पहले आएगा बेसिक, दूसरा आएगा डियरनेस अलाउंस जिसको अपन डीए कहते हैं, जो अभी सरकार ने कर लिया ना फ्रिज, वही वाला डीए। तीसरा फ्री फूड अलाउंसेज या फिर फ्री फूड। आपको अगर कोई फूड अलाउंसेज मिल रहा है या फिर फ्री फूड मिल रहा है, वो किसकी जगह, या तो आपकी सैलरी और वेजेज का आपका पूरा एक कुछ पर्टिकुलर अमाउंट है वो पूरा रख लिया हो, या फिर आपका कोई एक पार्ट उसका काट के और आपको फ्री फूड दिया जा रहा हो। तो ये तीनों बेसिक, डीए और फ्री फूड, ये तीनों क्या है, किसमें इंक्लूड होते हैं, सैलरी और वेजेज की डेफिनेशन में इंक्लूड होते हैं। इन तीनों के अलावा है ना कुछ भी याद कर लो, एचआरए की बात कर लो, एलटीसी की कर लो, टीए ट्रांसपोर्ट अलाउंसेज की बात कर लो, बोनस की कर लो, ग्रेचुइटी की कर लो, जो कुछ भी आपको याद आ रहा है, प्रोविडेंट फंड की कर लो। देखो ये मैंने लिखा है HRA, TA, LTC, provident fund, gratuity, bonus, किसी की भी बात कर लो तो वो इसमें इंक्लूड नहीं होता। अब सुनना, अपन ये इतनी चीज़ें क्यों याद करेंगे, अपन इतनी चीज़ें क्यों याद करेंगे, अपन केवल इतना याद कर लेंगे ना ये तीन इंक्लूड है, उसके बाहर कुछ भी आता है वो क्या है, एक्सक्लूड है। तो अगर ऑप्शन आते हैं अपने पास कि सैलरी वेजेज में क्या क्या इंक्लूड है, तो ये अपने तीन याद रखो, इसके अलावा जो भी आता है वो एक्सक्लूड, तो आसानी से याद हो जाएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। देखो अब अपन सेक्शन तीन की बात करेंगे, ध्यान से सुन लेना, यही सेम बात अपन ईपीएफ में भी करेंगे। बहुत सिंपल सा सेक्शन है। देखो कोई भी एस्टेब्लिशमेंट है ना, उसमें क्या बी यू डी, बड, बड मतलब क्या होती है, कलिका, तो ये शॉर्ट ट्रिक है बी यू डी, बड से याद कर सकते हैं। ब्रांचेज अंडरटेकिंग ए डिपार्टमेंट, वो इस्टेब्लिशमेंट का पार्ट कब माना जाएगा? दो कंडीशन उसके लिए, एक तो common profit and loss account बनना चाहिए और बैलेंस शीट। अगर ये है ना जो सबके कॉमन बन रहे हैं, मतलब एक ही एक ही प्रॉफिट लॉस और बैलेंस शीट बन रही है सभी की, इन तीनों की, इसकी, तो ये तीनों क्या है, इसके पार्ट माने जाएंगे। लोकेशन इररिलेवेंट है, लोकेशन से अपने को कोई लेना देना नहीं है। जैसे मान लो इसकी मेन ब्रांच क्या है, कोई भी एक है उसकी मेन ब्रांच क्या है, राजस्थान में है, जैसे मान लो बीकाजी मान लो, लेकिन उसकी और ब्रांच है, जैसे पंजाब में पांच ब्रांचें हैं, एमपी में दस ब्रांच है, महाराष्ट्र में पचास ब्रांच है, तो क्या है, तो उससे अपने को कोई लेना देना नहीं है। अगर इन सब के है ना जो प्रॉफिट लॉस और बैलेंस शीट अगर एक ही बन रहे हैं तो ये क्या है, ये पार्ट्स माने जाएंगे उस इस्टेब्लिशमेंट के, ठीक है। अब इसकी उल्टी बात कर ले, अगर है ना जो separate profit loss balance sheet बन रहे हैं तो वो क्या है, सेपरेट एस्टेब्लिशमेंट माने जाएंगे, ठीक है। बस इतनी बात समझनी है इसमें कि अगर कॉमन बन रहे हैं तो एक ही सब एक एस्टेब्लिशमेंट के पार्ट है, और कॉमन नहीं है तो फिर वो क्या है, सब अलग अलग एस्टेब्लिशमेंट के पार्ट है। चलो अब चलो अब देखो दो सेक्शन की बात कर लेते हैं, सेक्शन आठ और नौ। देखो सेक्शन आठ के क्या रहा है कि बोनस के लिए एलिजिबिलिटी क्या है। पहले तो क्या अपन ने पढ़ा कि एम्प्लॉय की डेफिनेशन में अगर आ रहा है कि इक्कीस हज़ार या उससे कम उसकी सैलरी और अप्रेंटिस नहीं है तो वो तो क्या हो गया एम्प्लॉय। और वो एम्प्लॉय अगर तीस वर्किंग डेज है ना एक अकाउंटिंग ईयर में अगर उसने काम किया है, या तो तीस या फिर उससे ज़्यादा, ज़्यादा करेगा तो अच्छी बात है, उतना ज़्यादा बोनस मिलेगा, और तीस से कम किया तो उसको बोनस नहीं मिलेगा। तो ये ये बात ध्यान रख लेना, थर्टी वर्किंग डेज यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। अब देख लो, मान लो उसने फरवरी में पूरे महीने काम किया है तो बोनस के लिए क्या एलिजिबल होगा क्या वो? बोलो बोलो, क्या फरवरी में उसने पूरे मंथ काम किया, एलिजिबल होगा क्या? देखो फरवरी में है ना, जो आज तक मैंने तो इतिहास में देखा नहीं कि तीस वर्किंग डेज होते हो, आपके कैलेंडर में होते हो तो बात अलग है, हमारे यहाँ तो नहीं होते हैं, ठीक है। तो उसने क्या फुल मंथ काम किया, लेकिन क्या है तीस वर्किंग डेज नहीं हुए ना, तो उसको बोनस नहीं मिलेगा। लेकिन मार्च हो या फिर कोई भी मंथ, बाकी ग्यारह महीने बचे उसमें से अगर उसने कोई भी पूरे महीने काम किया तो तीस वर्किंग डेज या उससे ज़्यादा होंगे, या तो तीस होते हैं या इकतीस होते हैं, तो वो बोनस के लिए एलिजिबल होगा। सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि यहाँ पे मंथ से अपने को कोई लेना देना नहीं, यहाँ पे अपने को वर्किंग डेज देखने हैं कि तीस वर्किंग डेज कम से कम होने चाहिए, तभी उसको बोनस मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। सेक्शन नौ में बात कर ले कि बोनस के लिए वो डिस्क्वालीफाई कब हो जाएगा। इसमें तीन केस है, या तो उसने कोई फ्रॉड किया हो, या फिर उसने राइटियस या वायलेंट बिहेवियर किया हो। वो डायलॉग है ना कि तुम साइलेंट हो जाओ वरना मैं वायलेंट हो जाऊंगा, वो वाली बात है। अगर वो वायलेंट हो गया, वहाँ पे डायलॉग बोल दिया, तो फिर एम्प्लॉयर क्या कहेगा कि बेटा अब तुझे बोनस नहीं मिलेगा, डायलॉग बोला ना तूने, पिक्चर का डायलॉग बोल रहा है ना बहुत, तो अब तुझे बोनस नहीं मिलेगा। देखो वायलेंट और राइटियस का बिहेवियर वही वाली बात, गाली गलोच कर दी हो, हाथापाई पे उतर आया हो। तीसरा उसने क्या किया, या तो चोरी की हो या मिस अप्रोप्रिएशन, गबन। गबन करते हैं ना अपन, खा जाते हैं किसी चीज़ को, जैसे कहते हैं ना उसने प्रॉपर्टी का गबन कर लिया, उसने इस चीज़ का गबन कर लिया, या फिर सबोटेज कर दिया हो, तोड़फोड़ कर दी हो एम्प्लॉयर की प्रॉपर्टी को। तो ये तीन केस है जिसमें क्या है, उसको बोनस नहीं मिलेगा। अब देखो सुनो, अगर मान लो 2013, 14, 14, 15 और 15, 16 तीन अकाउंटिंग ईयर ले लिए, उसको क्या है कि 2015-16 में बोनस मिलना था। वैसे तो क्या होता है कि पिछले साल का बोनस अगले साल 2013-14 का 14-15 में मिलता है। ध्यान है, अपन जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो अपने लिए वर्किंग डेज कितना है, 6 महीने है। आए याद, अपने को क्या है, 6 महीने अगर अपनी मिनिमम छः महीने अपने वर्किंग डेज है तो अपने को बोनस मिलता है। तो याद रखो, ऐसे ऐसे दिमाग चलाना है अपने को, याद रखना है कि अपने को छः महीने है तो Payment of Bonus act में तीस दिन है, तो उससे क्या दिमाग में एक्यूरेट फिट होगा। या ऐसे मान लो एक महीना है, वहाँ छः महीने हैं, ठीक है, तो बोनस का ये हो गया। तो अब इसने क्या किया कि 2013-14 का बोनस 14-15 में मिलना चाहिए था, लेकिन इसको क्या है 2013-14 का 14-15 में भी नहीं मिला, और अब 15-16 में क्या है उसको दोनों साल का बोनस मिलने वाला था, तो इसने क्या 15-16 में इनमें से कुछ कर दिया, तो उसको क्या है बोनस मिलेगा नहीं। कौन सा नहीं मिलेगा, 13-14 का नहीं मिलेगा, 14-15 या 15-16 का, तो उसको है ना कोई भी बोनस नहीं मिलेगा, उसको किसी भी साल का बोनस नहीं मिलेगा, 15-16 का भी नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे डिस्क्वालिफिकेशन का मतलब यही है कि अगर उसने इनमें से कुछ भी कर दिया तो उसको बोनस मिलेगा ही नहीं, कभी उसको पुराने साल हो चाहे करंट ईयर का हो लास्ट ईयर का, उसको कोई भी बोनस मिलेगा ही नहीं, उसके सारे बोनस क्या है कैंसिल कर दिए जाएंगे। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो सेक्शन 10, 11 और 12 की बात, दस सेक्शन 10, 11 और सेक्शन 13 की बात करेंगे। सेक्शन 8 की बात कर चुके हैं, दो में अपन डेफिनेशंस की बात कर चुके हैं, 8 9 की बात कर ली, 10, 11 और 13। 10 में देखो मिनिमम बोनस है। मिनिमम बोनस क्या है, देखो नाम से पता चल रहा है कि इतना बोनस तो आपको मिलेगा ही मिलेगा अगर आप है ना जो एलिजिबिलिटी कंप्लीट कर रहे हो। अगर आपने 30 वर्किंग डेज से ज़्यादा काम किया है ना तो इतना बोनस, 30 वर्किंग डेज से ज़्यादा कितना, अगर आपने फुल वर्किंग डेज काम किया तो आपको उतना मिनिमम बोनस तो मिलेगा ही मिलेगा। ये कितना है 8.33% या फिर क्या है सौ रुपये। सौ रुपये किसके केस में, अगर कोई व्यक्ति 15 साल या उससे ज़्यादा का हो, ठीक है, ये समझना बात हो, ये थोड़ा क्या हो सकता है ओड लग जाए कि 15 साल और 15 साल से कम, लेकिन ये ऐसा है कि 15 साल या उससे ज़्यादा हो तो सौ रुपये और 15 साल से कम हो तो क्या है साठ रुपये। इन दोनों में जो हायर होगा ना वो क्या है मिनिमम बोनस है और वो एम्प्लॉय को क्या है पेएबल होगा। आप देखो एग्जाम्पल ले लो कि किसी की सैलरी वेजेस दस हज़ार रुपये और वो पंद्रह साल से ज़्यादा है, तो उसका है ना जो एट पॉइंट थ्री थ्री के तो एट हंड्रेड थर्टी थ्री बन रहा है और वैसे कितना बन रहा है सौ रुपये, तो उसमें हायर कौन सा हो गया एट थ्री थ्री, तो उसको बोनस मिल जाएगा। अगर मान लो पंद्रह साल से कम की बात कर लेते हो यहाँ सिक्सटी आ जाएगा, यहाँ पे एट थ्री थ्री तो भी एट थ्री थ्री मिलेगा, ठीक है। ये मिनिमम बोनस की बात। मैक्सिमम बोनस, मैक्सिमम बोनस कितना होता है, twenty percent of salary wages. आपकी जो भी सैलरी है, जैसे इसकी बात कर लें दस हज़ार रुपये है तो इसका बीस परसेंट कितना हो गया, दो हज़ार रुपये हो गया, तो मैक्सिमम बोनस कितना मिलेगा, दो हज़ार रुपये उसको मिल जाएगा। सेक्शन बारह की अपन आगे बात करेंगे। सेक्शन तेरह देख लो, प्रोपोर्शनेट, मतलब आपको प्रपोर्शन में मिलेगा बोनस। किसके प्रपोर्शन में, आपके वर्किंग डेज के प्रपोर्शन में। जैसे मान लो कोई पंद्रह साल या उससे ज़्यादा का कोई एम्प्लॉय था, उसको कितना बोनस मिलना था, अपन मान के चल रहे उसको सौ रुपये बोनस मिलना था, लेकिन उसने क्या किया कि दो सौ डेज थे वर्किंग डेज, लेकिन उसने क्या सौ सौ डेज ही क्या वर्क किया, तो सौ बाई टू हंड्रेड तो कितना आ जाएगा, पचास रुपये बोनस। और यही अगर पंद्रह साल से कम हो तो साठ रुपये, और ये कितना आ जाएगा, तीस रुपये। ये प्रपोर्शनेट। तो ये सेक्शन दस, ग्यारह और तेरह। अब अपन पढ़ते हैं सेक्शन पंद्रह, जिसको allocable surplus, set off set on. चलो सेक्शन पंद्रह की बात कर ले, अलोकेबल सरप्लस। अलोकेबल सरप्लस पढ़ चुके अपन, क्या होता है बोलो, अभी तो पढ़ाया था यार। 67% of available surplus in case of company और 60% of available surplus in case of other than company. अब देखो इसमें दो चीजें होती है, एक तो सेट ऑन और एक सेट ऑफ। सेट ऑन का मतलब होता है ऐड करना और सेट ऑफ का मतलब होता है रिड्यूस करना या सबस्ट्रैक्ट करना, मतलब कम करना है अपने को। तो सेट ऑन की कंडीशन कब आती है, जब अलोकेबल सरप्लस क्या है, मैक्सिमम बोनस से ज़्यादा हो गया, तो अलग इस कंडीशन को एक्सेस कंडीशन बोलते हैं। और इसका जो 20% है ना वो अपन कैरी फॉरवर्ड करेंगे चार अकाउंटिंग ईयर में अगले में। जैसे अभी मान लो तेरह चौदह चल रहा है तो चौदह पंद्रह पंद्रह सोलह सोलह सत्रह सत्रह अट्ठारह, चार सालों तक अपन उसको कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, ठीक है। अगर वो नेक्स्ट ईयर में खत्म हो जाता है तो बात अलग है, लेकिन अगर वो पड़ा है तो उसको चार सालों तक कैरी फॉरवर्ड करेंगे। दूसरा, अगर है ना सेट ऑफ, ये ये कब होता है, जब अलोकेबल सरप्लस क्या है, मिनिमम बोनस से कम है, तो इसको डेफिशिएंसी कंडीशन कहते हैं। और इस कंडीशन में भी क्या है कि डेफिशिएंसी क्या करेंगे, नेक्स्ट चार सालों तक अकाउंटिंग ईयर तक क्या है, कैरी फॉरवर्ड करेंगे। अब देखो इसका ऐसा क्यों करते हैं, ऐसा इसलिए करते हैं कि जैसे सेट ऑफ किया, कुछ अपना बोनस था, जैसे मान लो पाँच लाख रुपए क्या था, एक्सेस था, पाँच लाख रुपए का बीस परसेंट कर लिया, एक लाख रुपए अपन ने अगले साल कर लिया, अगले साल क्या डेफिशिएंसी की कंडीशन आ गई, तो वो पड़ा है ना, उसमें से क्या है पैसा बोनस के रूप में दे देंगे। तो ऐसा क्या है, ऐसे चार साल तक करते हैं। और दूसरी बात इसमें यह है कि जो पहले गया है, जैसे मान लो पहले ये 2013-14 की बात कर लो, ये गया 14-15 में, फिर 15-16, 15-16 में है ना 13-14, 14-15 दोनों का चला गया, तो 15-16 में क्या करेंगे, पहले 13-14 का यूज करेंगे, फिर 14-15 का यूज करेंगे, ठीक है। जो पहले ऐड हो रहा है वो पहले यूज होगा, आगे बात समझ में? तो ये बात है। तो ये हो गया अलोकेबल सरप्लस। ये भी ध्यान से समझ लेना, इसका भी क्वेश्चन आ सकता है। सेट ऑन और सेट ऑफ से रिलेटेड कौन सा सेक्शन है, सेक्शन 15। अब देखो अपन है ना आगे इसकी बात सेकंड वीडियो में करेंगे, इससे पहले एक छोटा सा रिवीजन कर लेते हैं। अपन ने क्या पढ़ा, सेक्शन 1 पढ़ा। सेक्शन 1 में क्या था, पांच चीजें पढ़ी थी अपन ने। किस पे एप्लीकेबल है, फैक्ट्री पे एप्लीकेबल है, 20 या उससे ज्यादा लोग काम करने चाहिए। अगर 10 से 19 लोग काम कर रहे हैं तो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट क्या करेगी, एजी ओजी में क्या करेगी, 2 महीने उससे नोटिस दे, दे, देगी और उसके बाद वो क्या है उस पर एप्लीकेबल हो जाएगा। Once applicable forever applicable. Public sector की बात की थी, पब्लिक सेक्टर एस्टेब्लिशमेंट के केस में दो बातें थी कि अगर वो गुड्स प्रोड्यूस कर रही है या फिर सर्विस रेंडर कर रही है, किसके कंपटीशन में, प्राइवेट सेक्टर के कंपटीशन में, और उनसे होने वाले इनकम है ना, ग्रोस इनकम की या तो 20% है या फिर उससे कम है, तो भी क्या है ये एक्ट एप्लीकेबल होगा। सेक्शन 2 में अपन ने क्या बात की, अकाउंटिंग ईयर की डेफिनेशंस की बात की, जिसमें कॉर्पोरेशन का अकाउंटिंग ईयर क्या होता है, जिस दिन बुक्स एंड अकाउंट क्लोज और बैलेंस हो रही हो। कंपनी के केस में क्या होता है, प्रॉफिट लॉस अकाउंट, और अदर देन कॉर्पोरेशन कंपनी में जो अपन बचपन से पढ़ते आ रहे 1 अप्रैल से 31 मार्च, या फिर बाद में अगर वो 31 मार्च के अलावा भी क्लोजिंग करना चाहता है तो कर सकता है, फिर वो जो नया फाइनेंशियल होगा वो एक बार ही एप्लीकेबल हो उसका, उसमें दोबारा चेंज नहीं होगा। उसके बाद अपन ने क्या पढ़ा था, अलोकेबल सरप्लस, वो क्या होता है, अवेलेबल सरप्लस का 67% कंपनी के केस में या फिर 60% अदर देन कंपनी के केस में। उसके बाद अपन ने क्या पढ़ा, अवार्ड पढ़ा। अवार्ड क्या होता है कि जो अथॉरिटी का फाइनल डिसीजन हो उसको अवार्ड कहते हैं। फिर अपन ने क्या पढ़ा कि एम्प्लॉय की डेफिनेशन पढ़ी कि जिसकी सैलरी 21,000 के बराबर या उससे कम और जो अप्रेंटिस नहीं हो वो क्या है, एम्प्लॉय है। फिर उसके बाद अपन ने पढ़ा कि सैलरी और वेजेस का क्या मतलब है, तो उसमें तीन चीजें इंक्लूड थी, बेसिक, डीए और क्या था, फ्री फूड अलाउंसेज। उसके बाद अपन ने सेक्शन 2 के बाद सेक्शन 3 पढ़ा था, जिसमें अपन ने एस्टेब्लिशमेंट की डेफिनेशन पढ़ी थी, B U D, BUD, branches undertaking departments. अगर उनके common profit and loss account बन रहे हैं, मतलब उनका एक ही प्रॉफिट लॉस अकाउंट बन, अगर प्रॉफिट लॉस और बैलेंस शीट बन रही है तो वो क्या है, एस्टेब्लिशमेंट का पार्ट है। लोकेशन क्या है, इररिलेवेंट, लोकेशन से अपने को कोई मतलब नहीं है। उसके बाद अपन ने सेक्शन 8 की बात की थी, जिसमें एलिजिबिलिटी की बात की थी, 30 वर्किंग डेज कम से कम उसको काम करना है तब वो बोनस के लिए एलिजिबल होगा। सेक्शन 9 में अपन ने डिस्क्वालिफिकेशन की बात की थी, वो बोनस के लिए उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। उसमें कंडीशन थी कि या तो उसने फ्रॉड किया हो, राइटियस वॉलंटियर वॉयलेंट बिहेवियर किया हो, या उसने थेफ्ट, मिस अप्रोप्रिएशन या सपोर्टेज की, सबोटेज किया हो प्रॉपर्टी का। उसके बाद अपन ने सेक्शन 10 में मिनिमम बोनस की बात की, जो 8.33% या फिर 100, अगर एज 15 या उससे ज़्यादा है तो 100, नहीं तो 60 रुपीज़, 15 से कम है तो उनका जो भी हायर होगा वो दिया जाएगा। सेक्शन 11 में अपन ने मैक्सिमम बोनस की बात की, जो सैलरी वेजेस का कितना होगा, 20% होगा। सेक्शन ते-, सेक्शन तेरह, तेरह में अपन ने प्रोपोर्शनेट, प्रोपोर्शनेट की बात की कि जितना वो वर्किंग डेज काम करेगा बोनस है ना उसके प्रोपोर्शनेट में मिलेगा।
और उसके बाद सेक्शन 15 जो अपन अभी पढ़ चुके हैं। ठीक है, चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, tata bye bye, thank you very much. हाँ, और एक बात जो मैं हमेशा कहना भूल जाता हूँ, अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करें ताकि मैं और ज़्यादा अप्रिशिएट हूँ और ज़्यादा अच्छा वीडियो बनाने की। अगर आपको आपके कोई सजेशन है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। ठीक है, ओके, चलिए बाय बाय।